हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI EDUSHALA में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईटीआई के वैसे छात्र जिनका Practical या ED में बैक लग गया था, उनके लिए एक इम्पॉर्टेंट अपडेट आई है डीजीटी की तरफ से और स्टेट की तरफ से। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जो सीबीटी एग्ज़ाम हो रहे थे बैक पेपर 2014 से 17 जो सेमेस्टर वाले थे और 2018 से 21 तक जो ईयर वाइज वाले थे, उन सभी का जो सीबीटी एग्ज़ाम था बैक पेपर का, उन सभी का एग्ज़ाम हो गया है। कुछ स्टूडेंट हैं जो एग्ज़ाम में अपीयर नहीं हुए थे, उनका एग्ज़ाम अभी हो रहा है। तो वो सभी एग्ज़ाम जो ऑनलाइन मोड वाले एग्ज़ाम थे वो सभी करा लिए जा रहे हैं। और जो Practical और ED का था उसके लिए अभी तक कोई नोटिस नहीं आई थी। तो 18 नवंबर को डीजीटी ने एक लेटर जारी किया था, उसमें मेंशन किया गया था, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि state director can collect fees for practical ED examination, time table for practical ED will be shortly. ठीक है, जो स्टेट डायरेक्टर है, सभी स्टेट के जो डायरेक्टर है वो Practical और ED का एग्ज़ाम का जो फीस लगता है वो अपना कलेक्ट कर ले, और जो Practical और ED का टाइम शेड्यूल है, मतलब कब एग्ज़ाम होगा, उसको शॉर्टली ही आप सभी तक पहुंचा दिया जाएगा। एक आपको नोटिस दे दिया जाएगा कब एग्ज़ाम होना है, जो स्कीम जारी की जाती है डीजीटी की तरफ से। तो आप सभी को बता दें कि जो एनसीवीटी है, एनसीवीटी आपका पहले जो भी एग्ज़ाम है, सीबीटी एग्ज़ाम है, वो सभी सीबीटी एग्ज़ाम एनसीवीटी कराती है। उसके अलावा पहले Practical और ED हर एक स्टेट के जो डायरेक्टर थे उनके द्वारा एससीवीटी स्टेट के द्वारा आपका ये Practical और ED का एग्ज़ाम कराया जाता था। अब ED भी आपका ऑनलाइन मोड में चला गया, तो अब बस Practical जो एग्ज़ाम है वो आपका स्टेट के द्वारा कराया जाता है और बाकी जो भी सीबीटी एग्ज़ाम है वो एनसीवीटी के द्वारा कराया जाता है। तो स्टेट का काम है कि आपका ड्राइंग का पेपर और Practical का पेपर कंडक्ट कराएं, बाकी जो शेड्यूल है कब होना है ये आपका एनसीवीटी ही जारी करेगी। तो उसी के रिगार्डिंग में ये लेटर जारी किया गया था एनसीवीटी के द्वारा कि सभी स्टेट अपने अपने जो भी फेल बच्चे हैं 2014 से 17 जो सेमेस्टर वाइज है और 2018 से जो 21 तक ईयर वाइज वाले हैं, वो सभी अपना बच्चों का क्या करे कि अपने पोर्टल पे अपना फ़ीस जमा कराना सुनिश्चित करे और अपना फ़ीस जमा कर लेंगे वो लोग। उसके बाद शॉर्टली ही आपको नोटिस जारी कर दिया जाएगी कब एग्ज़ाम कंडक्ट कराना है। तो उसी के रिगार्डिंग में यूपी स्टेट उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा आपको एक लेटर जारी किया गया है, वो लेटर हम आपको दिखा रहे हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये लेटर आपका 23 दिसंबर 2022 का है। ठीक है, एनसीवीटी संबंधन, मतलब जो भी आपका गवर्नमेंट आईटीआई है, ठीक है, समस्त राजकीय प्रौद्योगिकी शिक्षण संस्थान, जो भी गवर्नमेंट आईटीआई है, प्राइवेट आईटीआई है, जो भी एनसीवीटी से एफिलिएटेड है, उन सभी के लिए ये नोटिस है। इसमें आपका जो मेन विषय है, देखिए कि एनुअल सेमेस्टर एनुअल सिस्टम, सेमेस्टर सिस्टम, विषय प्रयोगात्मक, practical एवं प्रावैधिक कला मतलब Engineering drawing की परीक्षा में सम्मिलित होने वाले सप्लीमेंट्री भूतपूर्व परीक्षार्थियों को एससीवीटी पोर्टल पर परीक्षा हेतु अलाउ करने एवं परीक्षा शुल्क जमा किए जाने के संबंध में। ठीक है, मतलब कि स्टेट उत्तर प्रदेश स्टेट जो आपका संचालित किया जाता है उत्तर प्रदेश के द्वारा, जो भी गवर्नमेंट आईटीआई है या जो एनसीवीटी से मान्यता प्राप्त है, उन सभी के प्रिंसिपल को आदेश किया गया है कि आपका जो भी practical और ईडी में बच्चे फेल हैं, एनुअल सिस्टम हो या सेमेस्टर सिस्टम हो, इसमें नीचे आपका सभी मेंशन किया गया है कौन कौन से है सिस्टम वाले हैं आपका। यहाँ से स्टार्ट है 2018-19, 18-20, 19-20, 19-21, 20-21, 20-22, उसके बाद सप्लीमेंट्री वाले और आपका ईयर कोर्स वाले सभी हैं, 21-22 में भी है और 21-23 में भी है, और 2014 से 17 जो सेमेस्टर सिस्टम है। तो अब 2014 से 21 तक जितने भी बच्चे फेल हैं, या तो वो practical में है, वह ईडी में है, वो सभी छात्रों का एससीवीटी पोर्टल पे अलाउ हो रहा है, जिसमें आपको क्या करना है, अपने कॉलेज से संपर्क करके उसकी फ़ीस जो है आपको जमा करनी है कॉलेज में जाके। और वो क्या होगा, डेट जो है आपका 23 दिसंबर से 31 दिसंबर तक ही डेट है। इसी डेट में आप अपने कॉलेज में जाके फ़ीस जमा करें और फ़ीस जैसे ही जमा करेंगे तो वो ऑनलाइन पोर्टल में आपको कॉलेज के द्वारा आपका क्या किया दिया जाएगा, अलाउ कर दिया जाएगा। अगर practical में है तो practical में, ईडी में है तो ईडी में, अगर दोनों में है तो दोनों का फ़ीस लगेगा अलग-अलग, अगर एक में है तो आपको एक ही फ़ीस लगेगी। तो जो भी छात्र फेल है अपने कॉलेज से संपर्क करके आप अलाउ करवा लें। अगर अब भी एग्ज़ाम आप नहीं दे पाएंगे तो फिर कब एग्ज़ाम होगा बैक पेपर का, इसका कहना कोई निश्चित नहीं है कि कब एग्ज़ाम होगा, क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद एग्ज़ाम आपका practical और ईडी का कराया जा रहा है। क्योंकि अब आगे जो भी सिस्टम है उसमें ड्राइंग जो है वो आपका ऑनलाइन मोड में चला गया है, तो अब ड्राइंग की परीक्षा अब नहीं होगी, बस practical की परीक्षा होगी। तो उत्तर प्रदेश में जितने भी गवर्नमेंट आईटीआई है, प्राइवेट आईटीआई है, जो भी एनसीवीटी से एफिलिएटेड है, वो सभी अपने कॉलेज में जाके संपर्क करें, 31 के पहले जाके संपर्क कर ले और अपनी फ़ीस जमा कर दे और अपना जो भी पेपर में फेल है, ड्राइंग में है या practical में है, उसको अलाउ करवा लें, क्योंकि इसके बाद कोई अलाउ नहीं होगा। और फिर जब डेट आएगी, अभी कोई डेट नहीं जारी की गई है, डेट आपका एनसीवीटी के द्वारा जारी किया जाएगा। तो जैसे ही डेट जारी कर दिया जाएगा आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा दिया जाएगा। तो जैसे ही डेट कोई आती है आपका एनसीवीटी के द्वारा, तो हम आपको अपने वीडियो के माध्यम से सूचित करेंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दे, जिससे जो भी नई नोटिफिकेशन हो आपको आसानी से मिलते रहे। अगर टेलीग्राम से ज्वाइन नहीं किया है तो हमारे Telegram group से ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, क्योंकि जो भी अपडेट न्यू अपडेट हो आपको सभी Telegram group के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। आशा करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ इस तरह की नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।